basant panchami kab hai 2024 में? सरस्वती पूजा कब मनाया जाएगा 2024 में? सरस्वती पूजा के दिन क्या नया शुरुआत करना चाहिए? Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। बसंत पंचमी 2024, 2024 में बसंत पंचमी कब है? जाने माँ सरस्वती पूजन मुहूर्त, विधि व इस दिन का महत्व। बसंत पंचमी शुभ मुहूर्त 2024। बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा का विधान है। कहते हैं कि बसंत पंचमी के दिन पूजा अर्चना करने से वैवाहिक जीवन खुशहाल होता है। Saraswati Puja 2024 date basant panchami 2024। Hindu धर्म में बसंत पंचमी का पर्व बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन माँ सरस्वती की विधिवत पूजा अर्चना की जाती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन ज्ञान की देवी माँ सरस्वती का अवतरण हुआ था। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल बसंत पंचमी का पर्व माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन देश में बसंत पंचमी वसंत ऋतु ऋतु की शुरुआत मानी जाती है। बसंत पंचमी 2024 शुभ मुहूर्त हिंदू पंचांग के अनुसार पंचमी तिथि 13 फरवरी को दोपहर दो बजकर इकतालीस मिनट पर प्रारंभ होगी और 14 फरवरी 2024 को दोपहर बारह बजकर नौ मिनट पर समाप्त होगी। बसंत पंचमी सरस्वती पूजन मुहूर्त। बसंत पंचमी के दिन सरस्वती पूजन का शुभ मुहूर्त सुबह सात बजे से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। पूजन की कुल अवधि पाँच घंटे पैंतीस मिनट है। बसंत पंचमी का महत्व। मान्यता है कि इस पावन दिन माँ सरस्वती की पूजा करने से बुद्धि व ज्ञान की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही ये दिन सभी शुभ कार्यों के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन अबूझ मुहूर्त होने के कारण बिना किसी मुहूर्त के विचार किए नए कार्य की शुरुआत उत्तम मानी जाती है। बसंत पंचमी पूजा विधि। माँ सरस्वती की प्रतिमा या मूर्ति को पीले रंग के वस्त्र अर्पित करें। अब रोली, चंदन, हल्दी, केसर, पीले या सफ़ेद रंग के पुष्प, पीली मिठाई और अक्षत अर्पित करें। अब पूजा के स्थान पर वाद्य यंत्र और किताबों को अर्पित करें। माँ सरस्वती की वंदना का पाठ करें। विद्यार्थी चाहे तो इस दिन माँ सरस्वती के लिए व्रत भी रख सकते हैं।
और इसी दिन से बसंत पंचमी की शुरुआत होती है और कहा जाता है पहला होली। जी हाँ, इस दिन पहला होली मनाई जाती है और रंग अबीर चढ़ाया जाता है माँ सरस्वती को। और सारे जो महिलाएं हैं वो बसंत पंचमी की शुरुआत होती है तो हर जैसे सरसों का पे फूल खिलता है उसी तरह से वो लोग पीला वस्त्र धारण करती है, पीला श्रृंगार, चूड़ी, बिंदी, सारे चीज़ पीला लगाती हैं और देखने में भी बड़ा अच्छा लगता है। इस दिन छोटे बच्चे को लिखवाया जाता है कॉपी पे जय माँ सरस्वती, ओम नमः शिवाय, इस तरह का वर्ड लिखवाया जाता है और इसी दिन से उनकी विद्या की शुरुआत हो, लेखनी की शुरुआत हो जाती है। और इस दिन आप एक उपाय कर सकते हैं, अगर आपको याद नहीं होता है या पढ़ाई में आप वीक हैं तो इस दिन आप शिव जी पे सरसों का फूल चढ़ाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से माँ सरस्वती जो है वो प्रसन्न होती हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये basant panchami video, please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.